नमस्कार बच्चो ये हिंदी शाला में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज हम पढ़ेंगे कक्षा 7 से 15 वीर कुवर सिंग वीर कुवर सिंग एक ऐसे योध्धा जिनोंने 80 वर्ष की आईयों में अंग्रेजों से लोहा लिया उनके दाथ खटे किये और विजय हासिल की हमारा इतिहास ऐसे नायकों और नायकां से भरा पड़ा है जिनोंने अंग्रेजों के खिलाफ स्वतंतरता संग्राम में अपना अमूले योगदान दिया उनी में से एक थे वीर कुवर सिंग आये पढ़ते हैं पाठ जानते हैं इस वीर योद्धा के बारे में आपने सुभत्रा कुमारी चौहान की कविता जहासि की रानी कक्षा छटी में पढ़ी होगी इस कविता में ठाकुर कुवर सिंग का नाम भी आया है आपको कविता की पंक्तियां तो याद ही आ रही होंगी एक बार फिर से इन पंक्तियों को पढ़िए इस सुतंत्रता महायग्य में कई वीर वर आये काम नाना धूधू पंत तात्या चत्तुर अजी मुल्ला सरनाम एहमद शाह मौलवी ठाकुर कुवर सिंग सैनिक अभिराम भारत के इतिहास कगन में अमर रहेंगे जिनके नाम यहां सुतंत्रता संग्राम के उसी वीर कुवर सिंग के बारे में जानकारी दी जा रही है सर 1857 के व्यापक सश्यस्त्र विद्रोह ने भारत में ब्रिटिश शाशन की जड़ों को हिला कर रख दिया था बच्चों हम सभी जानते हैं कि सर 1857 में हमारा पहला विद्रोह हुआ था यानि सुतंत्रता के लिए पहली लड़ाई लड़ी गई थी जिसमें अनेक वीर और वीरांगना काम आये थे उनमें से कुछ के नाम उपर इन पंक्तियों में दिये गए है तो इन पंक्तियों में जिस कुवर्सिंग की बात की जा रही है ये पार्थ उसी कुवर्सिंग के बारे में है भारत में ब्रिटिश साशन ने इस दमन नीती को आरम कर दिया था उसके विरुद विद्रोह शुरू हो चुका था मार्च 1857 में बहरकपुर में अंग्रेजों के विरुद बगावत करने पर मंगल पांडे को 8 अप्रेल सन 1857 को फासी दे दी गई दस माई 1857 को मेरट में भारतिय सैनिकों ने ब्रिटिश अधिकारियों के विरुद आंदोलन किया और सीधे दिल्ली की ओर कूच कर गए दिल्ली में तैनाथ सैनिकों के साथ मिलकर 11 मही को उन्होंने दिल्ली पर कबजा कर लिया और अंतिब मुगल शासक बहदुर शाह जफर को भारत का शाशक घोशित कर दिया यह विद्रोह जंगल में आग की तरह दूर दूर तक फैल गया कई महीनों तक उत्तरी और मध्य भारत के विस्तरिद भूभाग पर विद्रोहियों का कबजा रहा तो यहां 1857 में जब विद्रोह शुरू हुआ विस विद्रोह ने बहुत विक्राल रूप ले लिया सभी सैनिकों ने दिल्ली पर जाकर कबजा कर लिया और वहां पर मुगल शासक जो की भादुर शाह जफर थे बूड़े हो चुके थे अपने अंतिम गिन समय गिन रहे थे उन्हें वहां का शाशक घोशित कर दिया दिल्ली के अत्रिक्त जहां अत्यदिक भीशन युद्ध हुआ वे केंडर थे कानपुर, लखनव, बरेली, बुंदेल, खंड और आरा इसके साथ ही देश के अन्य भागों में भी स्थानिय विद्रोह हुए विद्रोह के मुखे नेताओं में नाना साहिब, तात्या टोपे, बख्त खान, अजीम उल्ला खान, रानी लक्ष्मी बाई, बेगम हजरत महल, कुवर सिंग, मौलवी एहमद उचला, बहद्दुर खान, राव दुलाराम इत्यादी थे 1857 का आंदोलन सुतंत्रता प्राप्ती की दिशा में एक द्रड कदम था आगे चलकर इस राष्ट्रिय एक्ता और आंदोलन की नीव पड़ी, इसकी आधार भूमी को निर्मित करने का काम 1857 के आंदोलन नहीं किया भारत में सामप्रादाइक सद्भाव को बढ़ाने की दिशा में भी इस आंदोलन का विशेश महत्व है बच्चो ऐसा इसले कहा गया क्योंकि यहाँ पर सभी ने अपने धर्मों के आधार पर युद्ध नहीं किया बलकि सभी ने अपने देश के लिए आजादी के लिए मिलकर युद्ध किया था ना कोई हिंदू था ना मुसल्मान ना सिख ना पारसी सभी ने भारत की आजादी के लिए मिलकर सहयोग किया इसमें से कुछ मुख्य नाम इस अनुच्छेद में यहाँ पर दिये गए है 57 के आंदोलन में वीर कुवर सिंग का नाम विश्कई दृष्टियों से उलेखनिये है कुवर सिंग जैसे वयो व्रिध व्यक्ती ने ब्रिटिश साशन के विरुद बहदुरी के साथ हिद्ध किया वीर कुवर सिंग के बच्पन के बारे में बहुत अधिक जानकारी नहीं मिलती कहा जाता है कि वीर कुवर सिंग का जन बिहार के शाहबाद जिले के जगदीशपुर में सन 1782 इस्वी में हुआ था इनके पिता का नाम साहबजादा सिंग और माता का नाम पंचरतन कुवर था उनके पिता शाहबजादा सिंग जगदीशपुर रियासत के जमीदार थे कुवर सिंग के पिता बच्पन में उनकी ठीक से देखभाल नहीं कर सके। जगदीश पुर लौटने के बाद ही वे कुवर सिंग की पढ़ाई लिखाई की ठीक से विवस्था कर पाए। कुवर सिंग के पिता वीर होने के साथ साथ स्वाभिमानी और उदार स्वभाव के व्यक्ति थे। उनके व्यक्तित्व का प्रभाव कुवर सिंग पर भी पढ़ा। कुवर सिंग की दीक्षा शिक्षा की व्यवस्था उनके पिताग ने घर पर ही की। वहीं उन्होंने हिंद कि कुवर सिंग एक अच्छे परिवार में जन में थे और उनके पिता भी बहुत अच्छे सोभाव के व्यक्ति थे। क्योंकि उनके पिता को जमीन पाने के लिए संखर्ष करना पड़ा इसलिए शायद वो अपने बच्चे को जादा समय नहीं दे पाते थे। इसलिए उन्होंने घर पर ही उनकी पढ़ाई ग्रिखाई के लिए विवस्ता कर दी और इसमें घर पर ही रहकर उन्होंने अनेक भाशाएं सीखी और साथ ही साथ में घुरसवारी, तलवार बाजी, कुष्टी, त्यादी भी करते थे। बाबु कोवर सिंग ने अपने पिता की मृत्यू के बाद सन 1827 में अपनी रियासत की जिम्मेदारी को संभाला उन दिनों ब्रिटिश हुकूमत का अत्याचार चरम सीमा पर था इससे लोगों में ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ भयंकर असंतोश उत्पन हो रहा था क्रिशी, उद्योग और व्यापार तो उसका तो बहुत ही बुरा हाल था रजवाडों के राजदर्बार भी समाप्थ हो गए थे भारतीयों को अपने ही देश में महत्वपून और उची नौकरियों से वन्चित कर दिया जाता था इससे बुरिटिश सत्ता के विरुद्ध देश व्यापी संखर्ष की स्थिती बन गई ऐसी स्थिती में कुवर सिंग ने बुरिटिश हुकूमत से लोहा लेने का संकल्प किया यानी सन 1857 से पहले 1827 तक आते आते बुरिटिश हुकूमत ने बहुत जादा अत्याचार करने आरम कर दिये थे जिसके खिलाफ अब विद्रोह करने का समय आ चुका था तो ऐसे में कुवर सिंग ने ये निश्टे कर लिया कि वो इस साशन के खिलाफ अपनी आवाज उठाएंगे जगदीशपूर के जंगलों में बसुरिया बाबा नाम के एक सिद्ध संत रहा करते थे उन्होंने ही कुवर सिंग में देश भक्ती और स्वाधीनता की भावना को उद्पन किया उन्होंने बनारस, मथुरा, कानपुर और लखनव आदी स्थानों पर जाकर विद्रोह की सक्रिय योजनाय बनाई विशन 1845 से लेकर 1846 तक काफी सक्रिय रहे गुप्त धंग से ब्रेटिश हुकूमत के खिलाफ विद्रोह की योजना बनाते रहे उन्होंने बिहार के प्रसिद सोनपुर मेले को अपनी गुप्त बैठकों की योजना के लिए चुना सोनपुर के मेले को एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला माना जाता है यह मेला कार्थिक पूर्णिमा के अफसर पर लगता है यह हाथियों के क्रे विक्रे के लिए भी विक्यात है इसी एतिहासिक मेले में उन दिनों स्वाधिनता के लिए लोग एकत्रित होकर क्रांती के बारे में योजना बनाते थे तो बच्चो कुवर सिंग के गुरू थे बसुरिया बाबा जिनके साथ मिलकर वो अंग्रेजों के खिलाफ योजनाय बनाते थे और इसके उन्होंने एक कुप्त बैठक के लिए जगा चुनी थी सोनपूर का मेला सोनपूर का मेला आज भी बड़ा प्रसद्ध है ये एशिया का सबसे बड़ा पशु मिला है तो यहां पर वो आया करते और लोगों की भीड में गुल मिल जाया करते थे ताकि अंग्रेज उन्हें पहचानना सके तो ये उनकी गुप्त बैठकों के लिए सबसे अच्छी जगा थी 25 जुलाई सन 1857 को दानापुर की स्वनिक टुकडी ने विद्रुख कर दिया और सैनिक सोन नदी को पार करके आरा की ओर बढ़ चले कुवर सिंग से उनका संपर्क पहले से ही था इस मुक्ति वाहिनी के सभी बागी सैनिकों ने कुवर सिंग का जैगोश करते हुए 257 को कुवर सिंग ने आरा पर विजय प्राप्त की, सिपाहियों ने उन्हें फौजी सलामी दी यद्यपी कुवर सिंग अब बुड़े हो चले थे परंतु वे बुढ़ा शूरवीर इस अवस्था में भी युद्ध के लिए तत्पर हो गया और आरा कुरांति का महत्वपूर्ण केंद्र बन गया तो इस प्रकार से कुवर सिंग ने सैनिकों का बहुत सफलता पूर्वक नेत्रित्व किया विजय प्राप्त की, कैदियों को आजाद कराया और साथ ही साथ में इतनी बड़ी आयू में यानि इतने बुड़े होने पर भी युद्ध के लिए वो तयार हो गए ताकि वो अंग्रेजों के खिलाफ अपनी लड़ाई जारी रख सके दानापुर और आराकीस लड़ाई की ज्वाला बिहार में सर्वत्र फ्याप्त हो गई थी लेकिन देशी सैनिकों में अनुशासन की कमी, स्थानी जमीदारों का अंग्रेजों के साथ सहयोग करना और आधुनिक्तम शस्त्रों की कमी के कारण जगदीशपुर का पतन रोका न जा सका 13 अगस्त को जगदीशपुर में कुवर सिंग की सेना अंग्रेजों से हार गई किन्तु इस से वीर कुवर सिंग का आत्मबल तूटा नहीं और वे भावी संग्राम की योजना बनाने के लिए तयार हो गए वे क्रान्ती के अन्य संचालक नेताओं के साथ मिलकर इस आजादी की लड़ाई को आगे बढ़ाना चाहते थे कुवर सिंग सासा राम से मिर्जापुर होते हुए रीवा, कालपी, कानपुर और लखनव तक गए लखनव में शान्ती नहीं थी इसलिए पाबू कुवर सिंग ने आजमगड की और प्रस्थान किया उन्होंने आजादी की इस आग को बराबर जलाए रखा उनकी वीर्था की कीर्थी पूरे उत्तर भारत में फैल गई कुवर सिंग की इस विजय आत्रा से अंग्रेजों के होश उड़ गए बचुप कोशिश बहुत की उन्होंने कुवर सिंग ने लेकिन उनके साथ जो सैनिक थे उनमें अनुशासन की कमी थी और जब कोई डिसिप्लिन न हो तो वहाँ पर तो अराजक्ता फैलती ही है साथी साथ में जो स्थानिय जमीदार थे उन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया और उन्हें सहयोग नहीं दिया उनके पास ना तो बहुत जादा शस्त्र थे और ना ही डिसिप्लिन यानि की अनुशासन था इसके कारण जगदीशपूर में उन्हें हार का सामना करना पड़ा जगदीशपूर की हार को भी उन्होंने एक सीख के रूप में लिया और वो आगे की ओर बढ़ चले नेताओं के साथ मिलकर उन्होंने आजादी की लड़ाई के लिए अनिक योजनाएं बनाई और वो लखनव से आगे आजमगड की ओर चल पड़े उनका नाम दूर दूर तक फैल चुका था और अंग्रेजों की नीदें उड़ गई थी कई स्थानों के सैनिक और राजा कुवर सिंग की अधीनता में लड़े उनकी यह यात्रा आगे बढ़ती रही लोग उसमें शामिल होते चले गए उनकी अगवाई में लड़ते रहे इस प्रकार ग्वालियर जबलपुर के सैनिक के सहयोग के साथ सफल सैनिर रणीती का प्रदर्शन करते हुए वो लखनव पहुँचे आजमगर की और बढ़ते जाने का उनका उद्देश्य था इलाहबाद और बनारस पर आप्रमन करके शत्रों को पराजित करना और अंततह जगदीशपुर पर अधिकार करना अंग्रेजों और कुवर सिंग की सेना के बीच खमासान युद्ध हुआ उन्होंने 22 मार्च सन 1858 को आजमगर पर कबजा कर लिया इस प्रकार से वो आगे बढ़ते चले गए उनके साथ छोटे छोटे राजा भी लड़ते गए अब सबने मिलकर जब लड़ाई की तो उसका नतीजा ये निकला कि अंग्रेजों के साथ जब युद्ध हुआ तो उन्होंने आजमगर को जीत लिया अंग्रेजों ने 22 से आजमगर पर हमला किया कुवर सिंग ने एक बार फिर से आजमगड में अंग्रेजों को हराया इस प्रकार अंग्रेजी सेना को हराकर वीर कुवर सिंग 23 अप्रेल सन 1858 को स्वाधीनता की वजय पता का फैराते हुए जगदीशपुर पहुँच गए किन्तु इस बुढ़े शेर को बहुत दिनों तक इस वजय का आनंद लेने का सौभाग्य नहीं मिला इसी दिन वजय उच्सव बनाते हुए लोगों ने यूनियन जैक उतार कर अपना ज़ंडा फैराया इसके तीन दिन बाद ही 26 अप्रेल को यह वीर इस संसार से विदा होकर अपनी अमर कहानी छोड़ गया स्वाधीनता सेनानी वीर कुवर सिंग युद्ध कला में पूरी तरह से कुशल थे चापा मार युद्ध करने में उन्हें महारत हासिल थी कुवर सिंग के रण कौशल को अंग्रेजी सेना नायक समझने में पूरी तरह असमर्थ थे तो यहाँ पर बताया गया है कि किस प्रकार से उन्होंने अंग्रेजों को हराया और उनकी जीत का उत्सव मनाया गया लेकिन उसके तीन दिन बाद ही उनकी मृत्यू हो गई दुश्मन को उनके सामने से या तो भागना पड़ता था या फिर कट मरना पड़ता था 1857 के सोतंतरता संग्राम में उन्होंने तलवार की धार से अंग्रेजी सेना को मौत के घाट उतारा उसकी चमक आज भी भारती एतिहास के प्रिष्ठों पर अंकित है उनकी बहाद्दुरी के बारे में अनेक किस्से प्रचलित है कहा जाता है एक बार वीर कुवर सिंग को अपनी सेना के साथ गंगा पार करनी थी अंग्रेजी सेना निरंतर उनका पीछा कर रही थी पर कुवर सिंग भी कम चतुर नहीं थे उन्होंने अफवाह फैला दी कि वो अपनी सेना को बलिया के पास हाथियों पर चड़ कर पार करेंगे अंग्रेज सेना पती डगलस बहुत बड़ी सेना लेकर बलिया के निकट गंगा के तट पर जा पहुँचा और कुवर सिंग की प्रतीक्षा करने लगा कुवर सिंग ने बलिया से साथ मील दूर शिवराजपुर नामक स्थान पर अपनी सेना को नावों से गंगा पार करा दी जब डगलस को इस घटना की पूरी सूचना मिली तो वे भागते हुए शिवराजपुर पहुँचा परंतु कुवर सिंग की तो पूरी सेना गंगा पार कर चुकी थी तो उनकी जो वीर्ता है बहदुरी है उसके किस्से आज भी सुनाये जाते हैं उनमें से एक किस्सा ये गंगा से सेना पार करने का है एक अंतिम नाव रह गई थी और कुवर सिंग उसी पर सवार थे अंग्रेज सेनापती डगलस को अच्छा मौका मिल गया उसने गोलियां बरसानी आरंप कर दी तब वीर कुवर सिंग के बाएं हाथ की कलाई को भेटते हुए एक गोली निकल गई कुवर सिंग को लगा कि अब हाथ तो बेकार हो ही गया है और गोली का जहर भी फैलेगा उसी क्षण उन्होंने गंगा मिया की और भाव पूर्ण नेत्रों से देखा और अपने बाएं हाथ को काट कर गंगा मिया को समर्पित कर दिया कुवर सिंग ने अपने ओजस्वी स्वर में कहा हे गंगा मिया अपने प्यारे की ये अकिंचन भेट स्वीकार करो कुवर सिंग जानते थे कि उन्हें जो गोली लगी है उसके बारूद से शरीर में जहर फैल जाएगा बाजू खराब हो जाएगी और पूरा शरीर भी जा सकता है बृत्यू हो सकती है इसलिए उन्होंने अपनी बाजू काट कर गंगा में ही फेंग दी वीर कुवर सिंग ने ब्रिटिश हुकूमत के साथ लोहा तो ले ही लिया उन्होंने अनेक प्रकार के सामाजिक कारे भी किये आरा जिला स्कूल के लिए जमीन दान में दी जिस पर स्कूल के भवन का निर्मान किया गया कहा जाता है उनकी आर्स्थिक्ट सती बहुत अच्छी नहीं थी फिर वी वे निर्धन व्यक्तियों की सहायता करते थे उन्होंने अपने इलाके में अनेक सुविधाएं प्रदान की थी जिन में से एक है आरा जगदीशपुर सडक और आरा बलिया सडक का निर्मान उस समय जल की पूर्ती के लिए लोग कुएं खुदवाते थे और तालाब बनवाते थे वीर कुवर सिंग ने कुएं भी खुदवाए और जलाशे भी बनवाए तो इस प्रकार से कुवर सिंग ने केवल अंग्रेजों को ही नहीं हराया उनकी नाक में दम नहीं किया बलकि साथ ही साथ में सामाजिक सेवा के कारे भी किये खुद उनके पास बहुत जादा धन समपत्ती नहीं थी लेकिन फिर भी उनके पास यदि कोई निर्धन व्यक्ति आता था तो उसकी मदद अवश्य करते थे उन्होंने सड़के बनवाई, तालाब खुदवाए, कुएं खुदवाए और साथ ही साथ में पाथशालाओं का भी निर्मान करवाया कुवर सिंग उदार और अत्यंत समवेदन शील व्यक्ति थे इब्राहिम खान और किफायत हुसेन उनकी सेना में उच्च पदों पर आसीन थे उनके यहां हिंदूओं और मुसल्मानों के सभी त्योहार एक साथ मिलकर बनाये जाते थे उन्होंने पाथशालाएं और मक्तब भी बनवाए बाबो कुवर सिंग की लोग प्रियता इतनी अधिक थी कि बिहार की कई लोग भाशाओं में उनकी प्रशस्ती लोग गीतों के रूप में आज भी गाई जाती है बिहार के प्रसिद्ध कवी मनुरंजन प्रसाद सिंग ने उनकी वीरता और शौरे का वर्णन करते हुए लिखा है चला गया यू कुवर अमरपुर साहस से सब अरिदल जीत उनका चित्र देखकर अब भी दुश्मन होते हैं भैभीत वीर प्रसविनी भूमी धन्य वह धन्य वीर वह धन्य अतीत गाते थे और गावेंगे हम हर दम उसकी जैका गीत सोतंत्रता का सैनिक था वह आजादी का दीवाना था सब कहते हैं कुवर सिंग भी बड़ा वीर मरदाना था तो इस प्रकार बच्चों हमने जाना एक ऐसे जाबाज व्यक्ति के बारे में एक जाबाज सिपाही के बारे में उम्र जिसके लिए कोई महत्व नहीं रखती थी वीर्ता और साहस जिसमें कूट-कूट कर भरा था जो व्यक्ति अपने देश से प्रेम करता था यदि हम भी इसी प्रकार से अपने देश से प्रेम करें तो हमारे देश को कोई भी बुरी नर्जर से देखने का कभी भी साहस नहीं करेगा तो आईए प्रण लेते हैं कि इसी प्रकार हम भी अपने देश को प्यार करेंगे देश के लिए सब कुछ नियोचावर करने के लिए हमेशा तयार रहेंगे ये तो था बच्चो पाठ, हमें आशा है कि पाठ आपको समझ आ गया होगा इसी पाठ के प्रश्ण उत्तर, MCQ तथा शब्दार्ट के साथ नए वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी तब तक के लिए आपसे विदा चाहते हैं, विदा